नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। कोरोना की दूसरी लहर से पीड़ित मरीजों में सामने आ रहे लक्षण, दस्त होना या लूज मोशन भी कोरोना संक्रमण का एक संकेत है। इसके अलावा चक्कर आना और कुछ मामलों में बहरापन, मसल्स पेन, स्किन इन्फेक्शन, नजर आना और कमजोर होना भी कोरोना के नए स्ट्रेन का लक्षण है। कोरोना की दूसरी लहर भारत के लिए काफी जानलेवा साबित हो रही है। आंकड़ों के मुताबिक कोरोना से अब तक सर्वाधिक मौतें हुई हैं। जिस तरह से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, स्वास्थ्य सेवा प्रणाली काफी कमजोर होती हुई नजर आ रही है। पिछले साल भी कोरोना काफी तेजी से फैला था, लेकिन इस बार हालात बेकाबू लग रहे हैं। कोविड के म्यूटेंट और कई अन्य आक्रामक स्ट्रेन काफी परेशान करने वाले हैं। कई एक्सपर्ट्स का कहना है कि वायरस पहले से ज्यादा मजबूत और संक्रामक होते जा रहे हैं, जिस वजह से कोरोना के केसेस काफी बढ़ रहे हैं। कुछ लोगों ने इस मामले में कई अन्य जटिलताओं का अनुभव किया है। टीओआई ने एक्सपर्ट्स के अनुसार रिपोर्ट छापी है कि जिसके अनुसार कोरोना के नए स्ट्रेन के लक्षण कुछ इस तरह से हैं। पहले की अपेक्षा अब कोरोना के लक्षण अधिक सिम्पोटोमेटिक हो रहे हैं, यानी लक्षण दिखाई पड़ रहे हैं। कोरोना के लक्षणों में गले में खराश और चुभन शामिल है। कोविड 19 संक्रमण में करीब बावन प्रतिशत से अधिक मामलों में यह लक्षण देखा गया है। ऐसे कई मामलों में खाने और पानी पीने के दौरान भी रोगी ने गले में जलन महसूस की है। कोविड 19 संक्रमण के कई मामलों में मरीज को काफी थकान का अनुभव हो रहा है। हालांकि सभी वायरल इन्फेक्शन के दौरान मरीज को थकान का अनुभव होता है, लेकिन कोविड के मरीज में काफी ज्यादा थकान हो रही है। कोरोना के मरीजों में मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, शरीर में बेतहाशा दर्द जैसे लक्षण सामने आ रहे हैं। मांसपेशियों में दर्द और शरीर में दर्द होने का मुख्य कारण माइगेलिया है, जो महत्वपूर्ण मांसपेशी फाइबर और टिश लाइनिंग पर हमलों करने वाले वायरस के कारण है। संक्रमण के दौरान पूरे शरीर में सूजन से लेकर जोड़ों में दर्द, कमजोरी और शरीर में दर्द भी हो सकता है। कोरोना के मरीजों में अचानक बहुत अधिक ठंड और कपकपी लगने जैसे लक्षण भी दिखाई पड़ रहे हैं। वास्तव में संक्रमण के शुरुआती दिनों में हल्की ठंड लगने के साथ हल्का बुखार भी कोरोना का लक्षण है। इसके अलावा मतली और उल्टी भी इसके शुरुआती लक्षण हैं।
दस्त होना या लूज मोशन भी कोरोना संक्रमण का एक संकेत है। इसके अलावा चक्कर आना और कुछ मामलों में बहरापन, मसल्स पेन, स्किन इन्फेक्शन, नजर आना और कमजोर होना कोरोना के नए स्ट्रेन के लक्षण हैं। कोरोना जांच से लेकर इलाज के बारे में वो सारी जानकारियां जो आपके पास होनी चाहिए। कई ऐसे भी लोग हैं जो कोरोना को महज अफवाह मानकर बिना कोई प्रोटोकॉल पाले बाहर घूम रहे हैं। कोरोना वायरस संक्रमण के चार चरण हैं जिनके आधार पर इलाज तय होता है। इसे समझने से पहले ये भी जान लें कि कब हमें कोरोना की जांच करानी चाहिए और कब निश्चिंत रहा जा सकता है। कोरोना की नई लहर बेकाबू हो चुकी है। संक्रमण के आंकड़े लगातार बीते दिनों से बढ़ते ही जा रहे हैं। ऐसे में लोग पशोपेश में हो रहे कि कब इस बीमारी की जांच करानी चाहिए और कब नहीं। कई बार लोग डॉक्टर के पास जाने से बचने के लिए खुद ही घरेलू इलाज करते हुए रोग को और गंभीर स्थिति में ले जाते हैं। वहीं कई ऐसे भी लोग हैं जो कोरोना को महज अफवाह मानकर बिना कोई प्रोटोकॉल पाले बाहर घूम रहे हैं। वायरस के बारे में कई बातें अब तक वैज्ञानिकों की समझ से बाहर है, लेकिन जितनी जानकारी है वो हम सभी के पास होनी चाहिए। कब कराए कोरोना का जांच? कोरोना के लक्षणों को लेकर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है। पहले बुखार, सर्दी, खांसी ये जैसे लक्षण इसके क्लासिक संकेत माने जा रहे हैं, लेकिन अब हालात अलग हैं। म्यूटेशन के कारण वायरस में बदलाव हुआ और साथ ही लक्षण भी बदले। किसी में ये बुखार के रूप में है तो किसी को पेट दर्द, डायरिया और सिर दर्द जैसे लक्षण हैं। कहीं-कहीं आंखों का इंफेक्शन, शरीर पर लाल चकत्ते दिखना जैसे भी संकेत दिखाई देते हैं। ऐसे में अगर आप बीते 15 से 20 दिनों में घर से बाहर निकले हो तो सतर्क हो जाएं और जांच के लिए संपर्क करें। कई बार मरीज में कोई लक्षण नहीं होते हैं, लेकिन उसके आसपास के लोग संक्रमित होते जाते हैं, तब बगैर लक्षण के भी टेस्ट की जरूरत है। कोरोना के चार चरण हैं। वो चार चरण कौन-कौन से हैं? कोरोना वायरस शरीर में प्रवेश के बाद अलग तरीके से असर करते हैं। वायरस शरीर के किसी एक अंग पर भी असर डाल सकता है, या फिर वायरस लोड अगर बढ़ जाए तो खतरा सभी अंगों तक पहुंच जाता है। ऐसे में ध्यान देना जरूरी है कि बीमार होने पर कब हमें अस्पताल जाना चाहिए और कब घर पर ही रहते हुए आइसोलेट हो जाना चाहिए।
यह है पहला चरण। इस स्टेज में समझा जाए तो पहली स्टेज है होम क्वारंटाइन। इसमें मरीज के लक्षण काफी हल्के या फिर होते भी नहीं हैं, लेकिन वो पॉजिटिव होता है, तब उसे घबराए बगैर खुद को अलग थलग कर लेना चाहिए। किसी भी हाल में स्वस्थ लोगों से नहीं मिलना चाहिए और मिले भी तो मास्क पहनकर सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करते हुए। दूसरे चरण में क्या होता है? दूसरे स्टेज में मरीज के लक्षण गंभीर हो जाते हैं, उसे अस्पताल में एडमिट होने की जरूरत रहती है। इन लक्षणों में तेज बुखार होना, डायरिया, सांस लेने में परेशानी होना, पल्स ऑक्सीमीटर पर अलग ऑक्सीजन का स्तर चौरानवे से कम होने लगे तो तुरंत अस्पताल जाना चाहिए, क्योंकि ये लंग्स पर संक्रमण बढ़ने का संकेत है। तीसरा स्टेज ज्यादा गंभीर है। इसमें लंग्स पर दबाव बढ़ता जाता है और मरीज को सांस लेने में दिक्कत बढ़ चुकी होती है। खून में ऑक्सीजन का स्तर बानवे या उससे नीचे होने लगता है। सीने के एक्सरे में घाव दिखते हैं। ऐसे में मरीज को सामान्य कोविड वार्ड से आईसीयू में जाना चाहिए। डॉक्टर खुद ही ये फैसला ले लेते हैं। इस दौरान ऑक्सीजन दी जाती है। चौथी स्टेज में वेंटिलेटर की जरूरत होती है। चौथा और सबसे ज्यादा गंभीर चरण वो है जिसमें वेंटिलेटर पर रखा जाता है। इसमें फेफड़े काम करना बंद कर चुके होते हैं और मदद के लिए उसे वेंटिलेटर दिया जाता है। डॉक्टरों के मुताबिक इसमें केवल समय लिया जाता है ताकि मरीज के शरीर से वायरस कम होने लगे और फेफड़े सामान्य अवस्था में आ सके, लेकिन कई बार हालात बिगड़ते जाते हैं और थ्रोम्बोसिस तक पहुंच जाते हैं। इसमें शरीर के किसी अंग विशेष या फिर दिल तक खून पहुंचना बंद हो जाता है और मल्टी ऑर्गन फैल जाता है। कोरोना प्रोटोकॉल मानने पर जोर इस अवस्था तक पहुंचने से बचाव के लिए विशेषज्ञ लगातार कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की बात कह रहे हैं। वैसे अगर बीमार पड़ ही जाए तो कई बार देखा गया है कि मरीज के परिजन सुनी सुनाई बातों पर मरीज को प्लाज्मा देने या कोई खास दवा देने की मांग करते हैं। ऐसा करने की बजाय डॉक्टर को खुद तय करने दे कि किस मरीज की जरूरत क्या है। वैसे भी अब तक खास कोरोना के इलाज के लिए कोई दवा नहीं बन पाई है और पुरानी दवा को ही थोड़े बदलाव के साथ इस्तेमाल किया जा रहा है। लिहाजा जितना मुमकिन हो घर पर रहें, बाहर निकलने पर मास्क पहने और लगातार 20 सेकंड तक साबुन पानी से हाथ धोएं। इससे संक्रमण का खतरा काफी हद तक घट जाता है।
हमें कोरोना के लिए कौन सा टेस्ट करवाना चाहिए? फिलहाल जांच के लिए अस्पताल खुद ही तय कर रहे हैं कि कौन सी जांच होनी चाहिए। जैसे मरीज अगर संक्रमितों के संपर्क में ना आने का दावा करे तो उसका रैपिड एंटीजन टेस्ट होता है। इसमें रिपोर्ट जल्दी मिल जाती है, जिसका रिजल्ट अगर पॉजिटिव आए तो संक्रमण कंफर्म है, लेकिन नेगेटिव आने पर लक्षण महसूस होने पर आरटीपीसीआर कराया जाता है। इसकी रिपोर्ट में सीटी वैल्यू भी लिखी होती है, जिससे वायरल लोड का पता लगाता है। अगर ये वैल्यू 24 से कम हो जाती है तो ठीक है, लेकिन ये वैल्यू इससे ज्यादा हो तो मरीज का संक्रमण गंभीर स्तर पर पहुंच सकता है। इसीलिए कृपया आप सभी मास्क लगाएं, सैनिटाइजर का प्रयोग करें और अपने आप को तथा अपने आसपास के सभी लोगों को सुरक्षित रखें।
ऐसा अवसर फिर नहीं मिलेगा। अब हरियाणा सरकार की दीनदयाल आवास योजना के अंतर्गत सेक्टर वन तरावड़ी में 135 और 142 गज के प्लॉट्स मात्र इक्कीस हजार रूपए देकर बुक करवाएं। गेटेड सोसाइटी, सड़क sewerage, street light, park, community centre, तुरंत रजिस्ट्री और पोसेशन भी। Call nine four double six zero three four triple zero.